तो बच्चों, हमने अपने पाठ के प्रश्न उत्तर कर रहे थे। हमारा पाठ हमने शब्दार्थ कर लिए थे, अभ्यास प्रश्न में किए थे। पाठ का क्या नाम है? मेरा प्रयोग कम करें। तो इसमें हमने प्लास्टिक से होने वाली हानियों के बारे में पढ़ा था। प्लास्टिक हमें क्यों हानि पर पहुंचाता है? क्योंकि वह नष्ट नहीं होता, सैकड़ों बरस तक पर्यावरण में ही रहता है कूड़े के ढेर के रूप में। तो कभी उड़ के नालियों में चले जाता है, नालियों को बंद कर देता है। कभी पशु उसे अपने भोजन के साथ खा लेते हैं। और अगर हम उसको जलाने की कोशिश करें तो जहरीली गैसें निकलती हैं, जो कि कैंसर जैसी हानि, हानिकारक बीमारियों का कारण बनती। तो बच्चों, हम इसके प्रश्न उत्तर हम लोग कर रहे थे। हमने मौखिक प्रश्न और लिखित प्रश्न दोनों करने हैं, तो हम एक एक करके सभी प्रश्नों के उत्तर हल करते हैं। हाँ तो बच्चों, हम अपने मौखिक प्रश्नों को एक बार देख लेते हैं, इनको दोहरा लेते हैं एक एक करके। हमारा पहला प्रश्न है, महक कहाँ रहती है? इसका उत्तर है, हम जानते ही हैं, महक अल्मोड़ा शहर में रहती है। या हम लोग ये भी लिख सकते हैं, महक कहाँ रहती है? महक अल्मोड़ा में रहती है। ठीक है, महक अल्मोड़ा में रहती है। महक कहाँ रहती है? महक अल्मोड़ा में रहती है। हमारा आज हमने प्रश्न उत्तरों को किया है। तो पहला प्रश्न है हमारा, महक कहाँ रहती है? महक अल्मोड़ा में रहती है। दूसरा, महक ने मामा जी को कपड़े के थैले ले जाने से क्यों मना, क्यों रोका? महक ने मामा जी को कपड़े के थैले ले जाने से क्यों रोका? इसका उत्तर है बच्चों, महक ने मामा जी को कपड़े के थैले ले जाने से रोका क्योंकि कपड़े के थैले सामान के साथ दुकानदार ही देते हैं। महक ने मामा जी को कपड़े के थैले ले जाने से क्यों रोका? प्रश्न है। हमारा ख प्रश्न है, महक ने मामा जी को कपड़े के थैले ले जाने से क्यों रोका? महक ने मामा जी को कपड़े के थैले ले जाने से रोका क्योंकि थैले तो दुकानदार सामान के साथ ही देते हैं। महक ने मामा जी को कपड़े के थैले ले जाने से रोका क्योंकि थैले तो दुकानदार सामान के साथ ही देते हैं। तो बच्चों, हम जानते ही हैं, महक ने अपने मामा जी को रोका था सामान थैले ले जाने से। उसने सोचा कि मामा जी क्यों घर से ही थैले लेके जा रहे हैं, थैला तो खुद दुकानदार हमें दे देगा, तो हम क्यों इसको उठा के लेके जाएं। तो इसलिए हमने हमें कारण लिखना था। फिर से एक बार देखते हैं, महक ने मामा जी को कपड़े के थैले ले जाने से क्यों रोका? महक ने मामा जी को कपड़े के थैले ले जाने से रोका क्योंकि थैले तो दुकानदार सामान के साथ ही देते हैं। हमारा तीसरा प्रश्न है बच्चों, महक ने प्लास्टिक की चीज़ों के क्या लाभ बताए? हम जानते हैं कि जब मामा जी प्लास्टिक के बारे में बता रहे थे कि प्लास्टिक तो हानिकारक होता है, तो महक ने भी क्या किया था, उन्होंने प्लास्टिक के गुण बताए थे। क्या-क्या गुण बताए थे बच्चों, याद है आपको? उन्होंने बताया था कि प्लास्टिक रंग बिरंगा होता है, सुंदर होता है, सुंदर होता है, रंग बिरंगा होता है, वह पानी में भी नहीं गलता और मजबूत होता है, टूटता नहीं है। और एक और गुण बताया था कि वह स्टील या लकड़ी के चीज़ों से सस्ता होता है। तो ये सब गुण थे, किसके थे? प्लास्टिक के गुण थे। इन कारण से प्लास्टिक का हम लोग अधिक प्रयोग कर रहे हैं। इन्हीं गुणों के कारण से ही प्लास्टिक प्रचलित है, लोग उसका प्रयोग अधिक से अधिक कर रहे हैं। कौन कौन से गुण थे बच्चों? सुंदर, रंग बिरंगा, पानी में न गलना, मजबूत और सस्ता। तो ये सब प्लास्टिक के गुण थे। हम लोग इसका उत्तर लिखते हैं। महक ने प्लास्टिक की चीज़ों के क्या लाभ बताए? महक ने प्लास्टिक के चीज़ों के बारे में कहा कि प्लास्टिक सुंदर, रंग बिरंगा, मजबूत और सस्ता होता है। प्लास्टिक, हाँ, तो इसका उत्तर क्या है बच्चों? महक ने प्लास्टिक की चीज़ों के बारे में क्या लाभ बताए? महक ने प्लास्टिक के चीज़ों के लाभ बताए कि प्लास्टिक सुंदर, रंग बिरंगा, मजबूत और सस्ता होता है। महक ने प्लास्टिक की चीज़ों के क्या लाभ बताए? महक ने प्लास्टिक की चीज़ों के बारे में बताया कि प्लास्टिक सुंदर, रंग बिरंगा, मजबूत और सस्ता होता है। हमारा घ वाला प्रश्न है बच्चों, प्लास्टिक को जलाने पर क्या होता है? हम जानते हैं अगर प्लास्टिक को जला दिया जाए तो वह हानिकारक गैसें निकलती है। हमने देखा होगा, हमने अनुभव किया होगा कि अगर कोई प्लास्टिक के ढेर में आग लगा देता है तो काला काला धुआं निकलता है तथा एक गंध फैल जाती है चारों ओर। प्लास्टिक के, के जलने की एक अलग सी गंध होती है। तो वो क्या होता है, जहरीला गैसें निकलती हैं और इन जहरीली गैसों के कारण कैंसर जैसी बीमारियां हो सकती हैं। बहुत हानिकारक होता है प्लास्टिक के जलाने पे निकलने वाला धुआं और प्लास्टिक, इससे कैंसर जैसी भयानक बीमारियां हो सकती हैं। तो इसको हम घ प्रश्न करते हैं, प्लास्टिक को जलाने पर क्या होता है? प्लास्टिक को जलाने पर जहरीली गैसें निकलती हैं। प्लास्टिक को जलाने पर क्या होता है? प्लास्टिक को जलाने पर जहरीली गैसें निकलती हैं। प्लास्टिक को जलाने पर क्या होता है? प्लास्टिक को जलाने पर जहरीली गैसें निकलती हैं।
हाँ तो बच्चों आगे चलते हैं। हम लिखित प्रश्नों को समझेंगे और फिर उनके उत्तर लिखेंगे। तो पहला प्रश्न है हमारा, प्लास्टिक प्लास्टिक पर्यावरण को कैसे नुकसान पहुंचाता है? प्लास्टिक पर्यावरण को कैसे नुकसान पहुंचाता है? तो हम जानते हैं बच्चों, उसका मुख्य नुकसान पहुंचाने वाला क्या कारण है कि वह नष्ट नहीं होता, वो गल के मिट्टी में नहीं मिलता। उसको गल के मिट्टी में मिलने में सैकड़ों वर्ष लगते हैं। मैंने आपको बताया था कि एक छोटी सी थैली, प्लास्टिक की थैली को गलने में करीब डेढ़ सौ साल लगते हैं। और एक पानी की बॉटल जो हम लोग रेलवे स्टेशन में ख़रीदते हैं, इस्तेमाल करते हैं और उसको कूड़े में फेंक देते हैं, या कई लोग तो उसको क्या करते हैं, रेलवे के ट्रैक पे ही फेंक देते हैं, तो वो नष्ट नहीं होती है। उसको 200 साल लगते हैं पूरी तरह से नष्ट होने में। तो हमने क्या देखा, हमें पता चला कि अरे प्लास्टिक तो नष्ट ही नहीं होता है, या नष्ट नष्ट होने में सैकड़ों साल लग जाते हैं। और तब तक ये क्या करता है, तब तक ये बेकार वस्तु की तरह कूड़ा बन के जमा रहता है और हमें तरह तरह का नुकसान पहुँचता पहुँचाता है। जैसे हवा से उड़ के नालियों में जाएगा, नालियों को बंद कर देगा बच्चों। और क्या होता है, कभी-कभी तो पशु खाने के साथ प्लास्टिक की थैली भी खा लेते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है, क्योंकि वो जाके पेट में जमा होते रहता है और पशुओं की मृत्यु हो जाती है। तो प्लास्टिक नष्ट नहीं होने के कारण हमें बहुत नुकसान पहुंचाता है। जैसे अभी हमने किया था कि कई लोग प्लास्टिक के कूड़े को जमा करके उसमें आग लगा देते हैं, सोचते हैं कि आग लगा देने से प्लास्टिक ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये चीज़ भी गलत है बच्चों। अगर हम प्लास्टिक में को जलाएंगे तो हानिकारक गैस निकलते हैं और उसमें उसे तरह तरह की गंभीर बीमारियां हो सकती हैं, ख़तरनाक बीमारियां हो सकती हैं। कैंसर भी उनमें से एक है। कैंसर जैसी ख़तरनाक बीमारियां भी हो सकती हैं। तो हमें प्लास्टिक जलाना नहीं चाहिए। तो हमारा पहला प्रश्न है बच्चों, प्लास्टिक पर्यावरण को कैसे नुकसान पहुंचाता है? प्लास्टिक पर्यावरण को कैसे नुकसान पहुंचाता है? इसका उत्तर हम लोग लिखते हैं, प्लास्टिक को नष्ट नहीं किया जा सकता। प्लास्टिक को नष्ट नहीं किया जा सकता। प्लास्टिक को मिट्टी का हिस्सा बनने में सैकड़ों वर्ष लग जाते हैं। यह कूड़ा और बेकार वस्तु बनकर जमा होता जाता है और हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है। तो फिर से इसको एक बार देखते हैं। प्लास्टिक पर्यावरण को कैसे नुकसान पहुंचाता है? प्लास्टिक को नष्ट नहीं किया जा सकता। प्लास्टिक को नष्ट नहीं किया जा सकता। प्लास्टिक को मिट्टी का हिस्सा बनने में सैकड़ों वर्ष लग जाते हैं। यह कूड़ा और बेकार वस्तु बनकर जमा होता जाता है और हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है। हमारा अगला प्रश्न है, हमें कागज़ या कपड़े के थैले का प्रयोग क्यों करना चाहिए? हमें कागज़ या कपड़े के थैले का प्रयोग क्यों करना चाहिए? तो बच्चों, हम जानते ही हैं कि हमें अगर अपने पर्यावरण को बचा के रखना है तो हमें ऐसे चीज़ों का उपयोग करना चाहिए जो हमारे पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाते। तो हम, हमने देखा है कि अगर कागज़ का अगर हम प्रयोग कर रहे हैं तो अगर उसको फेंक भी दिया जाए तो मिट्टी में कुछ दिनों में वह गल के मिट्टी का ही भाग बन जाता है। उसी तरह कपड़ा कपड़ा भी गल के मिट्टी का ही भाग बन जाता है। तो ये पर्यावरण को बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाते। अगर एक हम उसकी जगह पे क्या करेंगे, अगर हम प्लास्टिक की थैली का प्रयोग करेंगे तो एक बार में ही हम उसको, उसका प्रयोग करते हैं, उसके बाद छोड़ देते हैं और वह कूड़े के ढेर की तरह जमा रहता है। मैंने बताया था आपको कि करीब डेढ़ सौ साल तक वह कूड़े की तरह इधर से उधर जाता रहेगा। कभी-कभी तो वो क्या करता है, नालियों में चला जाता है और नालियाँ बंद हो जाती हैं। तो उसका हमने एक ही बार प्रयोग किया, लेकिन वो पर्यावरण को डेढ़ सौ साल तक नुकसान पहुंचाया जा रहा है। उसको गलने में करीब डेढ़ सौ साल लगते हैं। तो इसीलिए हम अगर प्लास्टिक की थैलियों की जगह कपड़े की थैलियों का प्रयोग करें तो पर्यावरण को हम बचा सकते हैं, या फिर कागज़ की थैलियों का प्रयोग करें तभी भी हम अपने पर्यावरण को प्रदूषण से बचा सकते हैं, उसको नुकसान से बचा सकते हैं। तो इसे हम, इसलिए हमें क्या करना चाहिए, जब भी हम बाज़ार जाएं, जैसे कि महक के मामा जी वो दिल्ली शहर में रहते थे, लेकिन उनको पर्यावरण की चिंता थी। वे घर से ही थैले लेके बाज़ार जाया करते थे। वे दुकानदार से प्लास्टिक के थैले नहीं लेते थे। तो इससे क्या होता है बच्चों, हमारे पर्यावरण की हिफाजत होती है। तो प्रश्न क्या था, हमें कागज़ या कपड़े के थैलों का प्रयोग क्यों करना चाहिए? हमें कागज़ या कपड़े के थैलों का प्रयोग क्यों करना चाहिए? तो इसका उत्तर है, हमें कागज़ या कपड़े के थैलों का प्रयोग करना चाहिए क्योंकि वे हमारे पर्यावरण को प्लास्टिक की तरह हानि नहीं पहुंचाते हैं। फिर से इसको एक बार मैं पढ़ता हूँ, फिर से ध्यान से सुनो बच्चों। हमें कागज़ या कपड़े के थैलों का प्रयोग क्यों करना चाहिए? हमें कागज़ या कपड़े के थैलों का प्रयोग करना चाहिए क्योंकि वे हमारे पर्यावरण को प्लास्टिक की तरह हानि नहीं पहुंचाते हैं। हमें कागज़ या कपड़े के थैलों का प्रयोग करना चाहिए क्योंकि वे हमारे पर्यावरण को प्लास्टिक की तरह हानि नहीं पहुंचाते हैं।
अब हम अपने दूसरे प्रश्न पे चलते हैं। हमारा दूसरा प्रश्न है, अगला प्रश्न है ग, प्लास्टिक की थैलियों के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? प्लास्टिक की थैलियों के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? तो बच्चों, जैसे मैंने आपको बताया था, हम लोग प्लास्टिक की थैलियों का बहुत ही प्रयोग करते हैं। ये भले सुविधाजनक होता है, हल्का होता है, लेकिन हमारे पर्यावरण को बहुत नुकसान पहुंचाता है। हम जब भी जाते हैं, छोटी से छोटी चीज़ भी दुकानदार हमें प्लास्टिक की थैलियों में डाल के देता है और हम भी इसका प्रयोग बड़े आसानी से कर लेते हैं। हमें इसका प्रयोग कम से कम करना चाहिए बच्चों। क्यों? मैंने वही कारण बताया, प्लास्टिक की थैलियाँ बहुत हल्की होती हैं, लेकिन यह कागज़ की तरह गलती नहीं है और गल के मिट्टी में मिलने में इनको करीब डेढ़ सौ साल का समय लग जाता है। इस बीच ये इधर से उधर उड़ती रहती हैं, बहुत हल्की होने के कारण हवा में उड़ जाते हैं और एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाते हैं। ये नालियों में भी चली जाती हैं और नालियों को बंद कर देती हैं। नालियों को बंद करने से पानी रुक जाता है, सड़कों पे गलियों में पानी बहने लगता है। और हमने देखा है कि नगर निगम के जो कर्मचारी हैं उनको बहुत ही परिश्रम करना पड़ता है नालियों को खोलने के लिए। तो हमने अपने एक बार के फ़ायदे के लिए, एक बार के उपयोग के लिए थैली तो इस्तेमाल कर ली, लेकिन उसके बाद तो उसका नुकसान ही नुकसान है। वो कूड़े के रूप में करीब डेढ़ सौ साल हमारी ज़िंदगी से भी ज़्यादा लंबे समय तक पृथ्वी पे रहेगा और नुकसान पहुंचाएगा। अगर हमने उसको जमा करके जलाने की कोशिश की तो वातावरण को, पर्यावरण को और ज़्यादा हानि हो जाएगी, क्योंकि जलाते समय प्लास्टिक से हानिकारक गैसें निकलती हैं। तो इस कारण मैंने आपको पहले भी बताया था, ये हानिकारक गैसें बहुत भयानक बीमारियाँ पैदा कर सकती हैं, कैंसर जैसी बीमारियाँ पैदा कर सकती हैं। तो इस कारण हमें प्लास्टिक की थैलियों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। इसकी जगह हम क्या कर सकते हैं बच्चों? इसकी जगह हम कागज़ की थैलियों का प्रयोग कर सकते हैं और कपड़े की थैलियों का। वे मजबूत भी रहते हैं और हम उनका प्रयोग बार-बार भी कर सकते हैं। एक कपड़े का थैली बहुत दिनों तक चलेगी और उसके बाद भी अगर हम उसे फेंक देते हैं तो वह पर्यावरण को बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाती। वह कुछ महीनों में, कुछ दिनों में ही मिट्टी में मिल जाती है और मिट्टी का ही हिस्सा बन जाती है। तो हमें क्या करना चाहिए बच्चों? प्लास्टिक के थैलियों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो हमारा प्रश्न क्या है बच्चों, एक बार देखते हैं हमारे प्रश्न में क्या लिखा है। हमारा प्रश्न है, प्लास्टिक के थैलियों के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? अत्यधिक मतलब बहुत अधिक। अत्यधिक शब्द का अर्थ होता है बहुत अधिक। प्लास्टिक की थैलियों के, के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? हम इसका उत्तर लिखते हैं। प्लास्टिक की थैलियों के अत्यधिक प्रयोग से पर्यावरण को नुकसान पहुंचता है। प्लास्टिक की थैलियां सैकड़ों वर्ष तक कूड़ा बनकर नालियों को बंद कर सकता है और पशुओं तथा पौधों को भी हानि पहुंचाता है। इसे जलाने पर हानिकारक गैसें कैंसर जैसे भयानक बीमारियों को, बीमारियों का कारण बनता है। हाँ, फिर से इसको एक बार अपना तीसरा प्रश्न देखते हैं। प्लास्टिक की थैलियों के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? प्लास्टिक की थैलियों के अत्यधिक प्रयोग से क्या होता है? उत्तर है, प्लास्टिक की थैलियों के अत्यधिक प्रयोग से पर्यावरण को नुकसान पहुंचता है। प्लास्टिक की थैलियां सैकड़ों वर्ष तक कूड़ा बनकर नालियों को बंद कर सकती हैं। पशुओं तथा पौधों को हानि पहुंचाती हैं। उसे जलाने पर हानिकारक गैसें कैंसर जैसी भयानक बीमारियों का कारण बनता है। प्लास्टिक को जलाने पर हानिकारक गैसें कैंसर जैसी भयानक भयानक बीमारियों का कारण बनता है।
तो बच्चों, ये था हमारा ग प्रश्न। हमने ग में क्या लिखा था? प्लास्टिक की थैलियों के अत्यधिक से क्या होता है? तो हमने देखा कि प्लास्टिक के थैलियों के अत्यधिक प्रयोग से पर्यावरण को नुकसान पहुंचता है। प्लास्टिक की थैलियाँ सैकड़ों वर्ष तक कूड़ा बनकर नालियों को बंद कर सकती हैं, पशुओं तथा पौधों को हानि पहुंचाती हैं। उसे जलाने पर हानिकारक गैसें कैंसर जैसी भयानक बीमारियों का कारण बनता है। अब हमारे चलते हैं, हमारा अंतिम प्रश्न है, पर्यावरण के नुकसान, प्लास्टिक के नुकसान से, प्लास्टिक के नुकसान से बचने के लिए हम क्या-क्या करना, हमें क्या-क्या करना चाहिए? तो हम बच्चों जानते हैं, हम प्लास्टिक से होने वाले नुकसान को कम कर सकते हैं या नुकसान से बच भी सकते हैं। उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें सबसे पहले तो जहाँ तक हो सके प्लास्टिक की चीज़ों का कम से कम प्रयोग करना चाहिए। लेकिन हम एकदम तो बंद कर नहीं सकते। जैसे हमने देख रखा है, दवाइयाँ जो प्लास्टिक में ही पैक होके आती हैं, दूध के पैकेट भी आपने देखे होंगे, वो प्लास्टिक की थैलियों में ही आते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, उनका प्रयोग कम कर सकते हैं। हम लोग बंद कर सकते क्योंकि दूध की थैली तो आएंगी ही, दवाएं तो उसमें आएंगी ही। हाँ, उसका प्रयोग हम कैसे कम कर सकते हैं? हम घर से थैला ले जाके दुकानदार से प्लास्टिक की थैलियाँ न लेके हम प्लास्टिक के नुकसान से बच सकते हैं। हमें जहाँ तक संभव हो सके प्लास्टिक का कम से कम प्रयोग करना चाहिए। हमें क्या करना चाहिए? हमें प्लास्टिक का प्रयोग कम से कम करना चाहिए। पूरी कोशिश करनी चाहिए कि हमें प्लास्टिक की बनी चीज़ों का, खासकर थैलियों का, जब हम बाज़ार जाएं तो दुकानदार से प्लास्टिक की थैलियाँ ना लें, अपने घर से थैले लाएं, कपड़े के थैले, उसमें ही सामान को रख के घर ले जाएं। तो ये तो हम कर सकते हैं। तो और क्या-क्या कर सकते हैं?
दूसरा है एक बार के प्लास्टिक का प्रयोग। हमने बताया था आपको कि कई चीज़ें होती हैं जब हम एक बार प्रयोग करके फेंक देते हैं, उसमें थैलियाँ भी आई, पानी की बोतलें। पानी की बोतलें क्या होती हैं बच्चों? हम लोग स्टेशन पे जा रहे हैं, पानी की बोतल खरीदी, पानी पिया और उसको फेंक दिया। तो पानी की प्लास्टिक की बोतल को गलने में करीब 200 साल लगते हैं। तब तक 200 साल तक वह कूड़े के ढेर की तरह पड़ा रहेगा, इधर से उधर जाता रहेगा, नालियों को बंद करेगा, पौधों को नुकसान करेगा, पशुओं को भी परेशान करेगा। और किसी ने अगर जला दिया जमा करके तो हानिकारक गैसें कैंसर जैसी बीमारियों को भी बुला सकती हैं। तो हमें एक बार प्रयोग में आने वाले प्लास्टिक का उपयोग बंद कर देना चाहिए। और और क्या कर सकते हैं हम? और हम लोगों को जागरूक कर सकते हैं। खुद तो हमने बंद कर दिया, अगर हम दूसरों को भी बताएं कि प्लास्टिक से बहुत नुकसान होता है, जैसे महक को नहीं पता था, उसके उसको कुछ महक को किसने जागरूक किया? उसके अपने मामा जी ने जागरूक किया, उन्होंने समझाया तो महक को भी बात समझ आ गई। इसी तरह हम भी लोगों को अगर बताएंगे तो उनको भी बात समझ आ जाएगी। तो इसका हम उत्तर लिखते हैं, प्लास्टिक से प्लास्टिक के नुकसान से बचने के लिए हम क्या क्या हमें क्या क्या करना चाहिए? तो इसका उत्तर है, प्लास्टिक के नुकसान से बचने के लिए हमें इसका प्रयोग कम से कम करना चाहिए तथा एक बार प्रयोग में आने वाले प्लास्टिक की चीज़ों का प्रयोग बंद कर देना चाहिए। हमें प्लास्टिक के नुकसान से बचने के लिए सभी लोगों को जागरूक भी करना चाहिए। हमें लोगों को जागरूक भी करना चाहिए। फिर से एक बार इसका उत्तर सुन लेते हैं बच्चों। प्लास्टिक के नुकसान से बचने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए? प्लास्टिक के नुकसान से बचने के लिए हमें इसका प्रयोग कम करना चाहिए तथा एक बार प्रयोग में आने वाले प्लास्टिक की चीज़ों का प्रयोग बंद कर देना चाहिए। हमें प्लास्टिक के नुकसान से बचने के लिए सभी लोगों को जागरूक भी करना चाहिए। तो बच्चों, हम बाकी शेष प्रश्नों को कल करेंगे। आपको इन प्रश्नों को नोटबुक में लिखना है, लिखित प्रश्नों को।